आशा के घर से बर्फ मांगर लेया पिंकी पडूस वाली घर से बर्फ मांगने चली जाती है और कुछ देर बाद पिंकी बर्फ लेकर आती है और अपनी ममी से कहती है ममी, आशा की ममी ने साफ मना कर दिया है कि वो बार-बार बर्फ नहीं देंगी वो बोल रही है कि उन्हें भी बर्फ की जरुरत होती है और हम हर समय उनसे बर्फ मांगने चले जाते हैं अब मुझे मत भीजना मुझे नहीं अच्छा लगता उनके घर से बार-बार बर्फ मांगना जब देखो सुनाती रहती है तेरे पापा को क्या फर्क पड़ेगा एक मा जी है जब देखो उनके रिष्टेदार आए बैठे रहते हैं उनके लिए ठंडे शर्बत बनाओ और ये नहीं पता कि बर्फ मांग कर लानी पड़ती है वो तो हुक्म चला देती है बेटा तू क्या मैं ही तुझे पड़ोस में नहीं भेजूगी हमारी अपनी भी कोई इस्जत है कोई ज़रूरत नहीं मांगने जाने की जब से पड़ोस वाली आशा की माने बर्फ के लिए सुनाया था वर्षा ने पिंकी और मोहित को बर्फ लेने जाने के लिए मना कर दिया रात को जब सब खाना खाने बैटते तो ठंडे पानी की प्यास में गर्म पानी पीकर गुजारा करते क्या हुआ बहू आज आशा की घर से बर्फ नहीं मंगवाई पानी तो बड़ा गरम है नहीं माची अब आशा की ममी ने सुनाना शुरू कर दिया है मैं बच्चों को वहाँ नहीं बेजूँगी अब आप गरम पानी पीकर ही गुजारा करो भरी गर्मी के दिनों में बिना फ्रिस के गुजारा करना अब वर्षा को बहुत ही परिशान कर रहा था वर्षा का पुराना फ्रिस दो साल पहले ही पूरी तरह से खराब होकर कबाड़ी को बेचा जा चुका था इसलिए पिछले साल भी जैसे तैसे सब ने बिना फ्रिस के गुजारा किया पर इस साल तो गर्मी शुरुआत से ही भयंकर पढ़ने लगी तो बिना फ्रिस के गुजारा बहुत मुश्किल हो रहा था दिनेश घरों में पुताई का काम करता था पर काफी समय से पेंट का काम बहुत कम मिल रहा था इस कारण वो फ्रिस के लिए पैसे नहीं जोड पा रहा था एक दिन वर्षा बाजार से लोट रही थी तब ही उसकी नजर एक पुराने सामान के दुकान पर पड़ी जहां दुकान के बाहर एक लकडी का पुराना फ्रिस रखा हुआ था वर्षा दुकानदार से बोली भाईया ये लकडी का फ्रिस कितने का दोगे बहन जी पांच सो रुपए का दोंगा पर गारिंटी कोई नहीं चले न चले पांच सो तो बहुत ज़ादा है भाईया मेरे पास तीन सो हैं अगर तीन सो में दे दो तो मैं ले लूगी ठीक है बहन जी वैसे भी मेरे तो ये किसी काम का ही नहीं है ले जाओ वर्षा दुकानदार को तीन सो रुपए देती है और वो लकडी का फ्रिस घर ले करा जाती है लकडी का फ्रिस देखकर उसकी सास और पती दोनों बाते बनाने लगते हैं अरे बहू भला ये लकडी का फ्रिस भी कोई काम करेगा बिकार में ही तुपैसे खराब करके आ गए दुकानदार ने तुझे पागल बना दिया वर्षा थोड़ा सा तो चिंता में आ जाती है कि कहीं उसने सच मुझ कोई गलती तो नहीं कर दी पर फिर भी वो उस लकडी के फ्रिस को साफ करके उसमें सामान रख देती है पिंकी और मोहित बार-बार फ्रिस को खोल कर देख रहे थे पर फ्रिस था कि ठंडा होई नहीं रहा था अब तो सच मुझ वर्षा भी घबराने लगी ममी इस फ्रिस में तो पानी बिल्कुल भी ठंडा नहीं हुआ कितनी देर का रखा हुआ है ममी फ्रिस नहीं चला तुम बेकारी खरीद कर लाई हो ये फ्रिस बिल्कुल खराब है ये तो हे भगवान मैं तो बहुत मन से ये फ्रिस खरीद कर लाई थी ताकि बच्चों को माजी को इनको सब को गर्मियों में ठंडा पानी ठंडी बर्फ मिल सके मैंने तो इन सब के बारे में अच्छा ही सोचा था पर मुझे क्या पता था कि ये लकडी का फ्रिस सिर्फ नाम का है एक डिबबा है जो बढ़िया फ्रिस की तरह नहीं चल सकता सच मुझ मैं भी कितनी पागल हूँ वर्शा की आँखों में आसू आ जाते हैं वो फ्रिस के दर्वाजे को बंद कर देती है तब ही पड़ोसन आशा की मा आ जाती है और वो लकडी के फ्रिस को देख कर जोर से हसती है लकडी का फ्रिस वर्शा जरा इस लकडी के फ्रिस की बर्व तो देना मैं भी इस्तिमाल करके देखू आशा कहा रही थी कि तुमने नया फ्रिस खरीदा है मुझे तो लगा पता नहीं रामजा ने कौन सी बढ़िया कमपनी का खरीदा है पर तुमने तो ये सस्ता सा लकडी का फ्रिज मुझे तो हसी आ रही है ये ही खरीदा है लाओ, मैं खुदी फ्रिज में से पानी निकाल लेती हूँ बहुत प्यास लगी है आशा की मा जैसे ही फ्रिज को खोल कर देखती है वो घबरा जाती है बाप रे, इतना ठंडा फ्रिज इसमें तो पानी बर्फ बन गया है इतना ठंडा फ्रिज है ये इतना ठंडा तो मेरा भी नहीं रहता वर्षा देखती है कि लकडी का फ्रिज बहुत ठंडा हो गया है सब लोग हैरान हो जाते है पिंक्यों और मोहित खुशी से उच्छलने लगते है पडोसन अपना समूले कर वहां से जाने लगती है अरे भाबी जी, बर्फ चाहिए हो तो मुझे बता देना मैं पिंक्यों और मोहित के हाथ भेज दूँगी पडोसन के जाने के बाद वर्षा सच मुझ हैरान थी कि अचानक फ्रिस चलने कैसे लगा तभी फ्रिस में से एक आवाज आती है मैं एक जादूई लकडी का फ्रिज हूँ मैं सिर्फ उनके ही का माता हूँ जिन्हें मेरी सरूरत होती है तुम्हें मेरी बहुत सरूरत थी इसलिए अब मैं हमेशा चालू रहूँगा और मेरी ठंडक हमेशा बनी रहेगी तुम आराम से अब मेरा उपयोग कर सकते हो लकडी के फ्रिस की बाते सुनकर वर्षा बहुत खुश हो जाती है फ्रिस के जादू से मिन्टो में पानी ठंडा हो जाता था और बर्फ भी जम जाती थी अब बनाई होई खाने पीने की चीज़े भी खराब नहीं होती थी वर्षा और उसका परिवार पूरे गर्मिया आराम से उस जादूई फ्रिस का आनन्द लेते रहे साधना, ओ साधना, ये दरोजे पर क्यों खड़ी है? कितनी देर से आवाजे लगा रही हूँ? ये क्या कर रही है? ये रोटिया किसे दे रही है? माजी, ये बेचारी अम्मा बहुत भूखी है, इसले ये दो रोटी खाने के लिए दे रही थी इधर लाईए रोटिया, तेरा बस चले तो एक दिन तु इन गरीब भिखारियों पर पूरा घरी लुटा देगी खोद के खाने के लिए रोटी है नहीं, तु इन्हें बाढ़ती फिर रही है माफ करना अमा, मैं आपको खाने का कुछ नहीं दे सकी कोई बात नहीं बेटी, मैं जानती हूँ तुम दिल की बहुत अच्छी हो मुझे रोटी ना देना तुम्हारी मजबूरी है, भगवान तुम्हारा भला करें मैं कितनी मजबूर हूँ, बिचारी अमा भूखी थी, फिर भी मैं उन्हें दो रोटी नहीं खिला सकी काश मेरे पास भी पैसे होते, तो मैं अम्मा को कुछ पैसे देकर उनकी मदद कर देती अरे अब अंदर जाकर चूला जला ले, भूख के मारे मेरी आथे बाहर आ जाएंगी क्या वा मा, इतना परिशान क्यों रही हो? तेरी बीवी सबसे बड़ी परिशानी की जड़ है, सारा दिन मांगने वालों और भिखारियों के बारे में सोचती रहती है मैं नजर ना रखू तो पुरा घर लुटवा देगी ये, देख सुबोध, इसे साफ मना कर दे अगर इसने एक भी चीज किसी मांगने वाले को दान की, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तो बोध अपने कमरे में आ जाता है, क्या हुआ? आप कुछ परिशान दिखाई पर रहे हो? कहीं, आप भी तो मांजी की तरह मुझे गलत नहीं समझ रहे है अब चिंता मित करो, सब ठीक हो जाएगा, अब आप सोचाओ, मैं थोड़ी देर में रसोई समीट कर आती हूँ काम की चिंता में ही कितने परिशान रहने लगे है, काश में कुछ कर पाती अगले दिन सुबोत किसी काम से दो दिन के लिए दूसरे गाउं गया हुआ था साधना रोजाना की तरह ही खाना बना रही थी बाबा को भिक्षा दो बेटी, आज महा एक आदशी का दिन है बेटी, दान करने और दूसरों की मदद करने से व्यक्ति के जीवन के सारे दुख दूर हो जाते है ये बे-फिजूल का पार्ट मेरी बहु को पढ़ाने की जरूरत नहीं है मैंने एक बार मना कर दिया बाबा हम खुद गरीब हैं, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते माफ करो और यहां से जाओ माजी, थोड़ा सा किसी को कुछ देने से आपका क्या बिगर जाता मैं अपने हिस्से की रोटियून बाबा को दे दूँगी, आप परिशान मत हो बाबा, रुको, ये लो, भोजन थोड़ा है, अगर इससे आपका पेट भर सके तो बेटी, मैं जानता हूँ, तुमने अपने हिस्से का भोजन मुझे दिया है देखना, बहुत जल्दी तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे कर रही ना अपनी मनमानी, अब तु देख मैं क्या करती हूँ चल निकल घर से, और जाकर रात का भोजन बनाने के लिए पैसे ले करा बड़ी मांगने वालों की सखी बनती है, अब देखती हूँ तेरी मदद करने को कौन आता है पर माची मैं इतनी सुबह सुबह कहां जाओंगी, मुझे पैसे कौन देगा मुझे कुछ नहीं पता, कहीं से भी ला पर बिना पैसे लिए तू घर वापिस नहीं आएगी साधना रोती हुई घर से निकल पड़ती है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, कहां जाए चलते चलते साधना एक जंगल में पहुँच जाती है, और वहाँ पेड के नीचे बैठ का रोने लगती है अचारण साधना को एक हाथी के चीकने की आवाज सुनाई देती है ये ये तो किसी हाथी की आवाज है आवास तो अस तालाप में से आ रही है अरे, ये चोटा हाथी का बच्चा तो दलदल में फसा हुआ है रुको, घब्राओने, मैं अभी तुम्हें इस तालाप से बाहर निकालती हूँ मुझे पेड की टेनियों को बांध कर रसी बनानी होगी साधना बहुत कोशिशों के बाद हाथी के बच्चे को तालाप के कीचड में से बाहर निकालती है ये बेचारा तो कीचड में गंदा हो गया है इसे इस हाल में अकेला भी नहीं छोड़ सकती मुझे इसे घर ले जाकर नहलाना होगा और लगता है ये बहुत भूखा भी है चलो मैं तुम्हें अपने घर ले जाकर नहीं